Well friends, very very good morning all of you. Welcome to Success Mantra by J Malik. I am JP Malik before you. Today our chapter will be what is ancestral property. पैतृक भूमि क्या है? आइए, बहुत ही पैतृक भूमि और देखिए जो PROPERTY टू टाइप की होती है। नंबर एक ANCESTRAL पैतृक भूमि, दादा लाई जमीन जिसको बोलते हैं, और दूसरी सेल्फ एक्वायर्ड PROPERTY। तो आइए, इसमें बड़ा कंफ्यूजन रहता है, कई बार केस फाइल कर दिए जाते हैं और बाद में पता लगता है ये समझ करके कि ये पैतृक भूमि है, ANCESTRAL है, जबकि वो ANCESTRAL नहीं है, वो सेल्फ एक्वायर्ड है। तो इसके क्या फंडामेंटल नियम हैं जो हम ये समझें कि ये जो PROPERTY है ये ANCESTRAL है या सेल्फ एक्वायर्ड है। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये what is ANCESTRAL PROPERTY, basic इसमें राइट बताएँगे, क्या इसके ANCESTRAL पैतृक भूमि में क्या बेसिक राइट्स हैं और इसका PARTITION का तरीका आपको बताया जाएगा। तो आइए फिर इसके करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। सबसे पहले देखिए, मैंने बताया था कि जो family PROPERTY remain undivided for minimum four generation, ये चार जनरेशन मतलब ऐसा है इस, तो चलिए मैं पहले ग्राफ से समझा देता हूं। इसमें क्या है, जैसे सपोज यहाँ है ग्रेट ग्रैंड फादर, फिर ग्रैंड फादर, फिर फादर और फिर ये सन, और आगे भी। तो मिनिमम ये चार जो जनरेशन है, ये जनरेशन ये परदादा से दादा, पर दादा हिंदी में अगर समझें, परदादा से दादा, दादा से पिताजी, पिताजी से पुत्र। तो ये जो चार जनरेशन हैं, ये इनमें इंतकाल, जैसे इनके चले जाने के बाद ग्रैंडफादर, परदादा के जाने के बाद दादा को जमीन आ, कैसे आई हो, विरासत में मिली हो, बीच में कोई document, sale deed, gift deed कुछ नहीं हो, या कोई फैमिली सेटलमेंट नहीं हो, तो इसके बाद ग्रैंड ग्रैंडफादर के बाद फादर को मिली हो, और अब चौथी जनरेशन सन आ गई, तो इसके सन को अब ये जो फोर्थ जनरेशन है, तो ऊपर की थ्री जनरेशन ये विरासत में मिली हो, तो सन की जो PROPERTY है वो ANCESTRAL PROPERTY कहलाएगी। तो इसके और नियम क्या हैं, देखिए, एक तो ये अनडिवाइडेड रही हो, इस बीच में ये इसका विभाजन नहीं हुआ हो किसी कारण भी, कोई गिफ्ट से या डीड से, कोई भी डॉक्यूमेंट इन्वॉल्व ना हो, अपने आप विरासत में चली आ रही हो, तो ये इसका खास फंडा है। दूसरा, PROPERTY transferred through generation to generation by inheritance without any document. PROPERTY विरासत से चली आ रही है, इनके इंतकाल के बाद इनको, इनके बाद इनको, और अब ये इसके लिए, और आगे भी ये मिनिमम चार जनरेशन का है। और ये फोर जनरेशन जो है ये मेल लाइनेज होनी चाहिए, फीमेल से नहीं आनी चाहिए PROPERTY। अगर फीमेल से आती है तो वो ANCESTRAL PROPERTY नहीं है, पैतृक भूमि नहीं कहलाएगी। तो मेल लाइनेज, ये लाइन जो है ये मेल से है, ये ANCESTRAL पैतृक भूमि के केस में है। तो पैतृक भूमि में क्या खास चीज है कि एक तो मेल से हो और इसका डिवाइ-, डिवीजन नहीं हुआ हो और कोई डॉक्यूमेंट, ये तीन इसकी मेन जो है कंडीशन है, तभी हम इसको, अ, ये कहेंगे कि ये ANCESTRAL PROPERTY है। ANCESTRAL में किसी एक का अधिकार नहीं होता, पूरी फैमिली का राइट बनता है। और इसमें देखिए मैंने एक वर्ड दिया है, बेसिक राइट, कोपार्सनर। ये कोपार्सनर क्या होता है? देखिए कोपार्सनर जो एक फैमिली में बाय बर्थ कोई भी फैमिली में जन्म लेता है, को पार्सनर फैमिली में जन्म लेता है तो बाय बर्थ उसका राइट बनता है, बाय बर्थ, चाहे वो माइनर चाइल्ड हो चाहे मेजर हो, उसका राइट बनेगा और उनका राइट एक साथ बनेगा, यानी कि किसी के भी राइट को इग्नोर नहीं कर सकेंगे इसमें ANCESTRAL PROPERTY के अंदर। तो कोपार्सनर राइट बाय बर्थ होता है। अच्छा, डॉटर को भी इक्वल टू सन्स राइट दिया गया है। ये हिंदू सक्सेशन एक्ट, अ, जो 2005, ये 2005 में अमेंडमेंट आया था, तो ये सेक्शन 6 उसका ये कहता है कि जो डॉटर है उसको इक्वल टू सन, पुत्रों के बराबर का अधिकार दिया गया है, एब्सोल्यूट राइट दिया गया है। तो ये इसका दूसरा राइट हो गया, अ, बेसिक राइट डॉटर्स का। ये पहले 2005 से पहले नहीं था। Every coparcener even minor under guardianship has a right to claim for partition. कोई भी कोपार्सनर PARTITION के लिए क्लेम कर सकता है। अगर माइनर ने करना है तो अंडर गार्जियनशिप हो जाएगा। नो सेल और इस सेल और transfer of PROPERTY without consent of all family members. बिना फैमिली मेंबर्स के कंसेंट के कोई भी सेल ट्रांसफर नहीं हो सकती है। तो ये इसके बेसिक, अ, राइट्स हैं। अब कुछ एक्सेप्शन है सेल के, अ, कनेक्शन में। कर्ता को, जो फैमिली का हेड होता है, उसको कुछ अधिकार दिए गए हैं कि कर्ता family can sell dispose of the PROPERTY कब, in case of following emergencies, कोई जेन्युइन कोज हैं जि-, जिनके बिना काम चल नहीं सकता। क्योंकि ये देखिए लैंडमार्क जजमेंट हैं फ्रॉम कोर्ट, हाई कोर्ट से, तभी ये एक वीडियो ये बनाया गया है जिसमें सारे लैंडमार्क को ध्यान में रख के बनाया है। तो देखिए कैसे एक्सेप्शन लीगल नेसेसिटी है, कोई जैसे कोई सीवियर डिजीज है और फैमिली के सोर्स, इनकम सोर्स इतने नहीं हैं, तो उस केस में उसको बेचा जा सकता है। मैरिज है, एजुकेशन का है, या court order to pay any debt, कोई कर्जा है परिवार के ऊपर और वो चला रहा है, उस कर्जे को देने के लिए भी सेल की जा सकती है। कोई व्यक्ति, कोई कोपार्सनर, कोई फैमिली मेंबर ये क्लेम नहीं कर सकता कि ये क्यों बेची है, ये एक्सेप्शन है। और लीगल नेसेसिटी बता दी मैंने। और दूसरा है बेनिफिट ऑफ स्टेट, जो फॉर एग्जांपल जैसे कोई मकान है और वो बिल्कुल खंडर है, जो गिरने की स्थिति में है, उस स्थिति में और सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो मकान को बेचा जा सकता है, ये कोर्ट के डिसीजन है। और, और या बैरन एग्रीकल्चर लैंड, जो बंजर भूमि है, उसको बेच करके कोई अच्छी भूमि परिवार के हित के लिए ली जाती है, तो उस केस में भी ये बेचा जा सकता है ANCESTRAL(पैतृक PROPERTY। और तीसरा है डिस्चार्ज इनडिस्पेंसेबल ड्यूटी। कुछ ड्यूटी हमारी संसार में ऐसी होती हैं कि वो करनी पड़ती हैं, जैसे फनरल एक्सपेंसेस हैं, फनरल एक्सपेंसेस दाह संस्कार, उस पर जो खर्चे हैं, तो इस तरह की कुछ अगर ड्यूटीज हैं वो ज़मीन बेच करके करता कर सकता है, कोई इस पर ऑब्जेक्शन नहीं उठा सकता। जनरली कोई सेल बिना किसी कंसेंट के कोई करता या कोई कोपार्सनर नहीं बेच सकता। तो एक और है to make a will, will किसकी? टू मेक ए विल, अपने शेयर की विल, और या transfer of share by any coparcener, कोई भी कोपार्सनर अपना शेयर बेचना चाहे, ट्रांसफर करना चाहे तो कोर्ट का डिसीजन है, वो कर सकता है, लेकिन वो अपनी मर्जी से नहीं कर सकता। ही कैन या she can be, it can be done through filing suit for partition, partition का सूट फाइल करके ही किया जा सकता है। तो ये था ANCESTRAL(पैतृक PROPERTY। अब इसका PARTITION का मैंने वीडियो डाल चुका हूँ। म्यूचुअल कंसेंट, आम सहमति अगर सभी मेंबर में हो जाती है तो उससे PARTITION हो सकता है, लेकिन जनरली होता नहीं है। ओरल PARTITION, मौखिक PARTITION, इसमें कोई स्टैम्प ड्यूटी नहीं होती। लेकिन देखिए ये जो ओरल PARTITION है इसको आपको प्रूफ देना पड़ेगा कोर्ट में साबित करने के लिए। जैसे इसके लिए है कि अलग पोर्शन बनाए जाएं, अलग बिजली पानी बिल, तो कोर्ट को साबित करना पड़ेगा ओरल PARTITION, लेकिन हो सकता है स्टैम्प ड्यूटी बचाने के लिए लोग करते हैं। अगर सहमति नहीं बनती तो सूट फॉर PARTITION, PARTITION का सूट डाला जा सकता है, काफ़ी कॉस्टली पड़ता है, लेकिन क्योंकि सहमति नहीं बनती है। और सबसे अच्छा जो मैं मानता हूँ memorandum of family settlement, no, इसमें कोई स्टैम्प ड्यूटी नहीं है, इसमें कोई रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है, ये मान्य है, परंतु ये बोनाफाइड होना चाहिए, किसी का अहित ना हो परिवार में, सबकी खुद की इच्छा और सलाह हो। मौखिक सेटलमेंट पांच करके पाँच सात दिन या महीने के अंदर उसको लिख, लिख देना चाहिए। तो this is all about what, what is ancestral property, basic right and partition. I think it is okay. You have understood my point. Have a nice day. Thank you.